नमस्कार, Gayatri jyotish Kendra में आप सभी लोगों का स्वागत है। आप लोगों के लिए हमेशा ही ज्योतिष शास्त्र से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारी के एपिसोड हम समय समय पर प्रसारित करते रहते हैं। ज्योतिष शास्त्र से जुड़ी हुई हर प्रकार की जानकारी हम आप लोगों के लिए लेकर आते हैं। जानकारी ऐसी कि जिस पर यदि आप अमल करते हैं तो उसका प्रतिफल आप अवश्य ही देखते हैं। आज भी हम आप लोगों के लिए ज्योतिष शास्त्र से जुड़ी हुई अत्यंत महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आए हैं। जानकारी है उस ग्रह के बारे में जिस ग्रह के बारे में हम अत्यधिक चर्चा करते हैं, उनसे संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी, उपाय आप लोगों तक पहुंचाते रहते हैं, यानी कि राहु ग्रह के विषय में। राहु ग्रह जनित जब से हमने आप लोगों के लिए जानकारी प्रसारित करनी शुरू की है, तब से हम आप लोगों के लिए बहुत अच्छी जानकारी और उपाय लेकर आए हैं। आप तब से लेके अभी तक के किसी भी एपिसोड को आप देख सकते हैं, उसके कमेंट बॉक्स में जाकर भी आप देख सकते हैं कि लोगों ने उन्हें अपनाया है, आजमाया है और उनका चमत्कारिक प्रतिफल प्राप्त किया हुआ है। उन्होंने वहाँ पर को अपनी अभिव्यक्ति लिखी हुई है हर उपाय पे। किसी को थोड़ा जल्दी असर हुआ है तो किसी को थोड़ा देर में इसका लाभ प्राप्त हुआ है, लेकिन हुआ अवश्य ही है। तो आज भी हम आप लोगों के लिए एक ऐसी ही जानकारी लेकर आए हैं। जानकारी अत्यंत सरल है, आसान है, लेकिन जानकारी से संबंधित जो वस्तुएँ हैं उनका मिलना थोड़ा सा दुर्लभ, कठिन अवश्य ही है। लेकिन जिसको मिल जाए उसके वारे न्यारे हो जाए, लाइफ टाइम के लिए दूसरा कोई उपाय करने की कभी जरूरत ही नहीं पड़ेगी। राहु ग्रह की जो सवारी है, जो वाहन है, क्योंकि हर ग्रह का अपना एक वाहन होता है, सवारी होती है, तो राहु ग्रह का वाहन सवारी शेर को माना गया है। तो ज्योतिष शास्त्र में बताया गया है राहु ग्रह के संबंध में जब जानकारी हम पढ़ते हैं, आप लोग भी पढ़ते हैं, उनके बारे में जानते हैं, तो वहाँ पर को अवश्य इस चीज़ का वर्णन आता है कि राहु ग्रह की सवारी शेर है। और यदि किसी व्यक्ति को राहु ग्रह पीड़ित कर रहे हैं, परेशान कर रहे हैं, कष्ट दे रहे हैं, परेशानियाँ दे रहे हैं और व्यक्ति उनसे मुक्ति चाहता है या राहु ग्रह का शुभ फल प्राप्त करना चाहता है, तो उसे अवश्य ही शेर से संबंधित तीन वस्तुओं में से एक वस्तु अपने पास अवश्य ही रख लेनी चाहिए। अब ऐसा है कि कहीं पे शेर होगा, लेकिन शेर की ही प्रजाति के जैसे चीता है और तेंदुआ है, बाघ है, तो इनमें से कोई भी प्राणी चलेगा, जंतु चलेगा, तो उसकी भी तीन चीजें सेम वही कार्य करेंगी जो शेर की करेंगी। तो इनमें से जो पहली चीज बताई गई है, आप लोगों को संभवतः यह जानकारी प्राप्त भी होगी, आप लोगों ने सुनी भी हुई होगी। तो पहला जो बताया गया है कि यदि शेर का दांत मिल जाए तो उसे अवश्य ही अपने पास किसी शुभ मुहूर्त में प्रतिष्ठित करके रख लेना चाहिए और चांदी की छल्ले में या, यानी कि लॉकेट रूप में उसे जड़वा कर आप गले में भी धारण कर सकते हैं और दांत को हाथ में भी आप उसे धारण कर सकते हैं। बाएँ हाथ की बीच वाली अंगुली जो राहु के लिए मानी जाती है, तो यहाँ पर को भी आप रा, राहु ग्रह के लिए शेर के दांत को जड़वा कर आप अपने पास रख सकते हैं या गले में लॉकेट रूप में भी आप उसे पहन सकते हैं। आपने देखा होगा कि बहुत से लोग इसको पहनते हैं, धारण करते हैं, जिन्हें यह चीज़ उपलब्ध हो जाती है। थोड़ी दुर्लभ है उपलब्ध होनी, दूसरा बताया गया है शेर का नाखून, जिसे कि लोग लॉकेट रूप में अक्सर आपने देखा होगा लोगों के गले में शेर का नाखून चांदी के उसमें बिल्कुल क्लैपिंग करके जड़वा कर सिद्ध मुहूर्त में धारण करते हैं, चांदी की चैन में या काले धागे में। ये दो चीज़ें ऐसी हैं कि जिन्हें हम गले में आसानी से धारण कर सकते हैं या शेर के दांत को हाथ में भी हम धारण कर सकते हैं। तीसरा बताया गया है शेर की मूंछ का बाल। यह इन दोनों से भी ज़्यादा पावरफुल माना गया है और यह इसको किसी ताबीज में, यानी कि चांदी का जो लॉकेट होता है उसके अंदर इसको पैक कर करके और इसमें भोजपत्र को डाल करके उसमें राहु के मंत्र भी आप लिख सकते हैं अनार की कलम से, अष्टगंध से, किसी ग्रहण में, किसी शुभ मुहूर्त में, उसके साथ इसको पैक करके आप ताबीज के अंदर ब्लॉक करके यानी बंद करके गले में धारण कर सकते हैं। जी नहीं तो सादा बाल ही किसी कांच में जो पन्नी आती है उसमें लपेट कर, बाहर से कपड़े का एक लपेट कर उसको सील कर सिद्ध मुहूर्त में भी गले में धारण किया जाता है। ऐसा करते हैं लोग, बहुत से लोगों के पास रहती है ये चीज़ें। कभी शेर आदि जंगल में मृत पाए गए कहीं पर, को कई चीज़ें होती है, किसी प्रकार से भले ही वो एक प्रकार से बैन है इन चीज़ों को वो करना, लेकिन बहुत से लोग उपलब्ध कर लेते हैं, तो हमें अवश्य ही उनके फ़ोन भी आते हैं, तो हम बता देते हैं कि उनको ऐसे ऐसे किया जाता है, शास्त्र में ऐसा ऐसा वर्णन है इसका। तो ये तीन चीज़ें आप राहु ग्रह के बारे में पढ़ेंगे तो आसानी से आपको ये चीज़ उपलब्ध हो जाएगी कि इन तीन चीज़ों को जब राहु ग्रह की पीड़ा चरम सीमा पर हो, कहीं से कहीं तक कोई भी उपाय कार्य न कर रहा हो या राहु ग्रह का शुभ फल आपको प्राप्त करना हो, तो इन तीन चीज़ों में से एक चीज़ अपने पास अवश्य रख लीजिए। लोग शेर की मूंछ की बाल को तो लपेट कर पॉकेट में भी रखते हैं, और आप लोग भी अगर किसी को उपलब्ध हो जाए ऊपर वाले की कृपा से तो अवश्य ही रख लेना चाहिए। तो ये तीन चीज़ें ऐसी हैं जिन्हें अवश्य ही आप अपने पास रख सकते हैं। तो राहु ग्रह से संबंधित यह अत्यंत महत्वपूर्ण जानकारी थी। यह जानकारी वैसे तो इससे पूर्व हमने कभी प्रसारित नहीं की है, वैसे लोगों को हम बताते रहते हैं, लेकिन हम उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को भी कभी ऐसी चीज़ कोई उपलब्ध हो इत्तेफाक से, इन तीन चीज़ों में से शेर की हो या तेंदुआ हो, बाघ हो, चीता हो, किसी की भी यदि मिलती हो तो अवश्य ही अपने पास रख लेना चाहिए। और विशेष तौर पर किसी अच्छे मुहूर्त ग्रहण के दिन विशेष माना जाता है, इस दिन इसे सिद्ध करके किसी कर्मकांडी ब्राह्मण के माध्यम से भी आप इसे सिद्ध करवा सकते हैं, किसी ज्योतिषी के माध्यम से भी आप इसे सिद्ध करवा सकते हैं, या किसी ज्योतिषी आदि से राय मशवरा कर सिद्ध करने की विधि आदि आप पूछ सकते हैं। अन्यथा गोमूत्र गंगा जल में शुद्ध करने के पश्चात भी इसे आप अपने पास रख सकते हैं। थोड़ा माता रानी का वहां पर को ध्यान अवश्य कर लीजिए, राहु ग्रह का ध्यान अवश्य कर लीजिए, क्योंकि राहु ग्रह का वाहन ही शेर है। तो इसे रखने से किसी भी प्रकार की कोई परेशानी, कष्ट राहु ग्रह कभी नहीं देंगे और जितना हो सके उनकी ओर से शुभ फल ही आपको प्राप्त होएगा। इसका एक फायदा और भी है, कभी शत्रु बाधा नहीं रहती है, कभी रोग बाधा भयंकर नहीं रहती है, नज़र दोष काला जादू आदि का कभी कोई बुरा प्रभाव हम पे नहीं पड़ता है। इतने महत्वपूर्ण इन तीन चीज़ों में से एक चीज़ को रखना ज्योतिष शास्त्र में बताया गया है। तो काफ़ी अच्छी जानकारी थी। हम उम्मीद करेंगे कि सबसे पहले आप इसे स्वयं पे अमल करिए। यदि इत्तेफाकन कभी जीवन में आपको ये चीज़ प्राप्त हो जाती है, अगर अगल-बगल कहीं पर कोई ऐसी जानकारी आपको है कि वहाँ पर कोई है, तो अवश्य ही रख लेना चाहिए। भले ही बैन है, हम कह रहे हैं इन चीज़ों में तो, लेकिन फिर भी लोगों के पास रहती है, लोग इन चीज़ों को अपने पास रखते हैं। तो बहुत अच्छी जानकारी थी, पसंद आए तो ज़रूर आगे बढ़ाकर शेयर कर सकते हैं। और नए लोगों से हमेशा आग्रह रहता है Gayatri jyotish Kendra के साथ जुड़ें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं। बहुत अच्छी जानकारी है ज्योतिष शास्त्र की, हमारी हो किसी की भी हो, कभी न कभी कहीं न कहीं कैसे न कैसे यह काम ही आती है। तो मिलेंगे ऐसी किसी बहुत अच्छी जानकारी के एपिसोड के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय श्री राम, जय श्री कृष्णा, ओम नमः शिवाय।